दुनिया की सबसे बड़ी समस्या धन और सुरक्षा है और Disney Plus Hotstar इन दोनों समस्या का सामना आपसे कराने जा रहा है, जिसमें आप लोग धन से जुड़ी हुई प्रॉब्लम से लेकर एक परिवार की सुरक्षा तक का सफर देखने को मिलेगा। तो मैं शिखा स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे channel real life of Bollywood में। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का रिव्यू ऑन khuda haafiz. khuda haafiz movie 2007 से लेकर 2008 के दृश्य को दर्शाती है, जब अमेरिका के फाइनल क्राइसिस का असर भारत पे चल रहा था और मंदी के कारण देश में काम ना होने की वजह से पैसों की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी। और इसी दौरान की एक घटना से इंस्पायर है मूवी, जो लखनऊ में रहने वाले ईमानदार सॉफ्टवेयर इंजीनियर समीर चौधरी की लाइफ के इर्द गिर्द घूमती है। और 14 अगस्त 2020 को डिज्नी हॉटस्टार पर रिलीज हुई ये एक्शन थ्रिलर मूवी को डायरेक्ट किया है फारूक कबीर ने और मेन लीडिंग रोल पे आपको नजर आएंगे Vidyut Jamwal. कहानी की शुरुआत में आप लोगों को देखने को मिलेगा एक न्यूली मैरिड कपिल समीर और उसकी पत्नी नरगिस, जो हंसी खुशी अपने परिवार के साथ लखनऊ में रहते हैं, लेकिन देश में चल रही फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के कारण वो दोनों अपनी जॉब से हाथ खो बैठते हैं और देश में काम बंद होने के कारण दोनों दूसरे नोमन देश में एक एजेंट के थ्रू नौकरी की तलाश करते हैं। और आगे चल के आपको एक सीन इतनी शिद्दत से दिखाया जाता है जिसमें आपको पता चलता है कि नोमानिया में जॉब समीर की नहीं बल्कि नरगिस की लगी है, जिसको देखने के कारण आपको एक अंदाजा हो जाता है कि आगे जरूर कुछ गड़बड़ होने वाली है। और कहानी में आता है ट्विस्ट, जब आप लोगों का शक यकीन में बदल जाता है और पता चलता है कि नोमानिया शहर में किडनैप हो चुकी है नरगिस और बिना देरी करे समीर चला जाता है नोमानिया शहर में अपनी पत्नी को किसी भी कीमत पर ढूंढने के लिए। स्टार्स की बात करें तो आप समीर के रोल में Vidyut Jamwal को देखेंगे, जो कैसे एक आम आदमी से लेकर अपनी लापता पत्नी की तलाश में एक स्ट्रॉन्ग, निडर, एंग्री यंग मैन बन जाता है। और विद्युत इस रोल को बेहतरीन तरीके से निभाते हुए इस मूवी को एक अल्टीमेट लेवल पर ले जाने का काम करते हैं। और विद्युत का साथ निभाते हुए उसकी पत्नी के रोल में आप शिवालिका ओबरॉय को देखेंगे, जो अपने एक्सप्रेशन को अंत तक बनाए रखने के साथ साथ इस फिल्म में 100% देती हुई नजर आ रही हैं। आगे फिल्म में आपको और भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा कि कैसे एक एक्शन स्टार एक आम आदमी के रोल निभाता है, जिसमें उसको अपने हाथों का इस्तेमाल करना है, लेकिन एक एक्शन स्टार की तरह नहीं बल्कि एक आम आदमी की तरह। और जो एक अनजान देश में है और ना वहाँ की भाषा जानता है और ना वहाँ के लोगों को, लेकिन मुसीबत में पड़े इंसान को देखकर ऊपर वाला किसी ना किसी को एक मसीहे के रूप में भेज ही देता है। तो समीर को भी एक टैक्सी ड्राइवर के रूप में एक दयालु पठान उस्मान अली मिल जाता है, जो उसकी मदद के साथ साथ उसको सही रास्ता दिखाता है और उसकी सुरक्षा करता है। और फिल्म में आगे चलकर आपको नोमान शहर के लोकल पुलिस ऑफिसर भी देखने को मिलेंगे, जो समीर की हेल्प करने के साथ साथ उसकी जर्नी को ट्रैक करते हुए नजर आ रहे हैं। और दूसरी तरफ समीर आपको उस शातिर का सामना करता हुआ दिखाई देगा जिसने उसकी पत्नी का किडनैप किया है, वो एक मांस व्यापारी है जो लड़कियों को सप्लाई करता है और प्रोस्टिट्यूट का धंधा चलाता है। समीर की यात्रा में साथ देते हुए अबू मलिक और तमन्ना पुलिस ऑफिसर के रोल में आपको नजर आएंगे शिवम पंडित और अहाना कुमार, और टैक्सी ड्राइवर के रोल में अन्नू कपूर जो अपनी एक्टिंग से इस फिल्म को कंप्लीट करने का काम करते हैं। लेकिन फिल्म डगमगाती हुई तब नजर आती है जब विद्युत जा रहा होता है तो रोती हुई पत्नी के सीन को माइनस कर देता है, जिसमें उसे एक इमोशनल एक्टिंग का सीन करना होता है। लेकिन उसी दौरान फाइटिंग सीन हमारा ध्यान खींच लेती है जब Vidyut Jamwal एक अनजान पतली गलियों में अकेला एक गुंडों के झुंड के साथ अकेला भिड़ जाता है अपनी पत्नी को बचाने के लिए, जिसमें विद्युत के एक्सप्रेशन चीख चीख कर बता रहे होते हैं उसके अंदर के जुनून को। फिल्म के अंदर आपको बेगिस्तान के रेगिस्तान और महासागर की स्टनिंग लोकेशन के साथ साथ अरबी भाषा बोलने का बिल्कुल सही तरीका देखने को मिलेगा। रेटिंग की बात करें तो IMDb ने इस मूवी को 10 में से 8.4 रेटिंग दी है। 2 घंटे 14 मिनट की ये मूवी आप अपनी फैमिली के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। इस फिल्म में आपको दुनिया की सबसे बड़ी समस्या धन और सुरक्षा के साथ साथ ये भी देखने को मिलेगा कि कैसे एक पति अपनी सारी कामयाब कोशिश करता है अपनी पत्नी की सुरक्षा के लिए और अपनी आखिरी दम तक कोशिश करता है कि उसकी पत्नी को बचा सके। और आगे आपको देखना है कि क्या खुदा समीर का साथ देता है उसकी पत्नी को बचाने के लिए या नहीं, और ये सब देखने के लिए आपको जाना होगा Disney Plus Hotstar के ऊपर। तो आज की वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। जाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेड बटन प्रेस करके, और मेरी वीडियो को लाइक करना भी ना भूलिए। तो तब तक के लिए khuda haafiz, टेक केयर, बाय बाय।